Hi everyone, today we will discuss your chapter number uh, 8. Uh, yes, sorry 7, 14. Yes, first part कर रहे हैं हम। सो uh, बेटा बड़ा ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है आपका, but today we will only discuss here only your exercise. Okay, तो देखते हैं आपके exercise. Look, choose the correct options. Mrs Pringle had organise dinner for. जो मिसेज प्रिंगल थी उन्होंने ऑर्गेनाइज किया था डिनर, वो उसमें कितने गेस्ट थे? तो उसमें आपका था फोर्टीन गेस्ट। मिस्टर जो हापर है refuse the dinner invite because, Mrs जो हापर थे उन्होंने क्यों आज डिनर इनवाइट के लिए मना कर दिया था, क्यों इनकार कर दिया था, क्यों? क्योंकि हिज फ्रेंड फेल इल, उनका जो मित्र था वो क्या था, बीमार था। Yes, next is Mrs Pringle wanted her husband to sit at the head of the table because, तो your answer is A, she thought it looked undignified when the man of the house is posed to the sea. Okay, तो A option is right. Fourth में देखते हैं, Mrs Pringle wanted Ellen to sit next to, Mrs जो प्रिंगल चाहती थी कि जो एलन है वो उस किसके आगे सीट पे दे बैठे, ओलिवर फार्नवर्थ। ओके, ओलिवर फार्न्सवर्थ की अगली सीट पे बैठे। नेक्स्ट देखते हैं आपके, yes only one question is left. Mrs Pringle was glad that yes Jessica backed out as she would live there. तो इसका आंसर आएगा आपका fourteen guest. Okay, next exercise करते हैं हम आपकी। Yes, look your next exercise is, yes here are some yes exaggerated expression from the play. Exaggerated होता है एज ए इन हिंदी आपको पता हो अतिशयोक्ति अलंकार, जैसे हमारा मेटाफर, सिमली, ये है ना ऑल, तो इसी तरीके से यहाँ आपके दिए गए हैं और साथ में उनका क्या दिया गया है, मीनिंग। तो फर्स्ट है बेटा आपका, अगर ध्यान से आप देखें कॉल्ड अवे, तो कॉल्ड अवे का जो ई है देखिए, ask someone to leave a place, किसी से पूछना जो जगह छोड़ने के लिए है ना, ask someone to leave a place. Second है आपका फ्रेटन टू डेथ, तो इसका मतलब क्या होगा, शॉक्ड सेवरली और स्टार्ड, शॉक हो जाना, अचंभित हो जाना। फ्रेटन टू डेथ का जो मीनिंग होगा आपका क्या हो जाना, आश्चर्यचकित हो जाना, शॉक्ड होना। Lose my tongue, yes lose my tongue का मतलब यहाँ आपका है D option unable to speak, भाई कुछ भी कहने के अयोग्य, जिससे कुछ बोला ही ना जाए। तो लॉस्ट इट्स हार्ट टू, तो फॉल इन लव विद, Yes, fall in love with, किसी को पसंद करने लग जाना ना, किसी के लव में पड़ जाना। नेक्स्ट है आपका फ्लोक अराउंड द कॉर्नर, तो to come to a nearby place in yes large numbers, to come to nearby place in large number, ज़्यादा संख्या में नज़दीक आ जाना। Lots is heart to. Okay, next देखते हैं हम आपकी exercise. Look, fill in the blanks with the suitable homophones. बेटा होमोफोन्स क्या होते हैं? इसकी जो होमोफोन्स में क्या होती है, आपकी प्रोनाउंसिएशन जो होती है वो सेम होती है, बट जो स्पेलिंग होती है जैसे क्या होती है वो डिफरेंट होती है। फॉर एग्जांपल लुक, आज आपको एक शो करती हूँ एक चीज़ आपको, लुक देखिए आप, यस, तो इसमें हम ये चीज़ शो करेंगे बेटा, यस बस यस। तो इसमें जैसे मान लीजिए आपका क्या है, ओन, ये भी ओन है और ये भी ओन ही बोला जाएगा दोनों, बट देखिए मीनिंग भी अलग है इनका और एज ए पर स्पेलिंग भी डिफरेंट है। ओके, तो इसी तरीके के आपके देखना, please write in the right yes column, तो राइट मीन जो ठीक कॉलम है उसमें, और यहाँ जो फर्स्ट मीनिंग आया राइट का मतलब लिखना। सेकंड में देखिए जो देयर है उसका मतलब है उनकी जो ग्रैंड माँ है वो, और नेक्स्ट में आपका ओनली देयर ही है यहाँ। नेक्स्ट देखिए it has been a week, तो यहाँ वीक है, वीक मीन सप्ताह, और जो लास्ट का है वो वीक मीन क्या होता है, कमज़ोर। नेक्स्ट देखिए my uncle sounded a bit horse, एक हॉर्स मीन घोड़ा है का जोर से ठीक से है ना, उस तरीके से वो चीज़ करना। नेक्स्ट है आपका take the phone and call the police, burglars want hear, तो H E A R hear क्या आएगा, हियर मीन सुनना, और एक आपका हेयर, हेयर में ये भी हेयर ये भी हेयर, तो दोनों का मतलब एक का सुनना और जो नीचे वाला है उसका यहाँ। सिक्स में आपका नो बताया मैंने, एन ओ नो का मतलब नहीं, और K N O W know, know का मतलब जानना। तो नेक्स्ट देखते हैं हम आपकी एक्सरसाइज। यस लुक, यहाँ कुछ वर्ड दिए गए हैं आपको, ऐसा इसकी क्या लिखना है आपको, वर्ड मीनिंग लिखना है। जैसे फर्स्ट है आपका सुनामी, तो ये इसका जो ओरिजिन था वो कहाँ है, जापानीज से। पहले ओरिजिन लिख लीजिए फिर बाद में मीनिंग राइट करेंगे। एज इंडोनेशिया का है, रशियन का वर्ड है ये। बंगलो इन हिंदी, बंगलो किसको कहते हैं इन हिंदी। और एज कॉस्टो का मतलब है चाइनीज़। एंड शैम्पू, शैम्पू क्या है आपका हिंदी। और अब इनका जो मीनिंग है ध्यान से देखिए। जापानीज़ में a very large wave often caused by earthquake.
यस, क्या है आपका? अ वेरी लार्ज वेव, बहुत बड़ी लहर जो प्राय क्या करती लेके आती है, जिसके द्वारा प्राय अर्थक्वेक आता है ना। नेक्स्ट देखिए, एजुकेटेड पीपल स्पेशली, क्या आएगा? Educated people specially those interested in art, ऐसे लोग ज़्यादातर जिनका, अ, किसमें इंटरेस्ट होता है? आर्ट में, कला में, है ना। अ हाउस दैट हैज़, जो बंगलो है इन हिंदी, तो a house that has only one level and no stairs, उसमें बंगलों में क्या नहीं होती हैं? स्टेयर्स नहीं होती हैं। और जो नेक्स्ट है आपका criticise someone, a soapy liquid used for washing hair, shampoo का है, a soapy liquid use for washing hair. Okay, I think have you done it. Yes, ये जो है साइड में आपके क्या दिए हुए हैं, फर्स्ट वर्ड दिया है, नेक्स्ट ओरिजिन, और फिर उनका क्या लिखा हुआ है बेटा, वर्ड मीनिंग सभी अच्छे से राइट कर लीजिए। ओके, नेक्स्ट चलते हैं आपके exercise. Yes, look your exercise, read the sentences, underline the finite verb and circle the non finite verb. Yes बेटा, ये भी थोड़ा सा है, बट आप नॉन फाइनाइट का मतलब आप समझ लीजिए कि चाहे सेंटेंस में सब्जेक्ट कोई भी हो, बट जब उस वर्ब पे कोई फ़र्क ना पड़े तो वो कौन सी होती है आपकी नॉन फाइनाइट वर्ब होती है। क्या बताया मैंने, नॉन फाइनाइट वर्ब कौन सी होती है, जिस पर चाहे सब्जेक्ट कुछ भी आए, चाहे हेल्पिंग वर्ब कुछ भी आए, बट उसका असर कहाँ नहीं पड़ता। नॉन फाइनाइट जो वर्ब होती है वो एज it is her sentence में सेम आएगी। ओके, तो वो तो होती है आपकी non finite verb. And the अलग है जो आपकी फाइनाइट वर्ब है तो वो चेंज होती रहती है अकॉर्डिंग देयर सब्जेक्ट। तो देखिए अंडरलाइन किया आपने वर्क, यहाँ सी वर्क, अगर ये टेंस में होता आपका किसका, मान लीजिए इनडेफिनेट में होता, तो यहाँ क्या आता, सी वर्क्स, क्या आ जाता बेटा यहाँ सी वर्क्स आता आपका, बट यहाँ वर्कड है तो चेंज हो गई ना, बट टू पास सेम रहता है यहाँ। अब अगला क्रॉस्ड सेम रहता, पास्ट टेंस है, पास्ट टेंस की सेकंड वर्ब, अगर कोई भी सब्जेक्ट आए तो सेकंड तो सेकंड फॉर्म रहेगी। और बट जो आपका जीरंड है जो, तो इसमें क्या आएगा, गेटिंग नोटिस, ये सेम रहेगा, नो, नो चेंज। तो ये जो चेंज नहीं होता है उसको आप क्या बोलोगे, नॉन फाइनाइट। अगला थर्ड वेग्ड, और इसमें to show, begged and to show. Fourth देखिए फाइंडिंग सेम रहेगा, बट जो I went went है ये चेंज हो जाएगी अकॉर्डिंग सब्जेक्ट। फिफ्थ में देखिए रिपेयर्ड सेम रहेगी, गोट चेंज हो जाएगी। यस, सिक्स में देखिए वांट सेम और टू बाय, अ, कोई भी सेंटेंस हो आपका सेम रहेगा। And the seventh is barking same and don't bite, अ, अलग हो जाएगी, डिफरेंट। एंड एट्थ में got and clean. I think आपको अच्छे से समझ में आया होगा कि जो चेंज हो अकॉर्डिंग सब्जेक्ट वो फाइनाइट हुआ, और जो ना चेंज हो वो नॉन फाइनाइट। अब देखिए नेक्स्ट देखते हैं आपके।
Rewrite these sentences using the subject, it and infinitive. Yes, infinitive में आपको ऐसे फिल करना है। तो फर्स्ट है आपका इट वॉज डिफ़िकल्ट। फर्स्ट मैंने आपको बताया it was difficult to do the homework alone, to do the homework alone. Second देखिए आपका है reading story book is my favourite hobby. तो आंसर क्या बनेगा, it is my favourite, F A V O U R I T, favourite hobby to read books. Third देखते हैं running is a good exercise, it is a good exercise to run, it is a good exercise to run. Fourth देखते हैं flying a plane is bad weather is dangerous. तो it is dangerous to fly, it is dangerous to fly a plane in bad weather. Fifth देखते हैं getting enough sleep is important, is is it is important to get enough sleep. Understand, it is important to get enough sleep. आगे देखते हैं next exercise. <clears throat> Yes, your exercise is done. तो फर्स्ट जो ये exercise थी, अभी आपने क्या किया इसमें exercise, इसमें सेंटेंसेस का एज ए इन्फिनिटिव में चेंज करना था तो वो हमने चेंज किया। नेक्स्ट यहाँ जो आपकी exercise है फाइनाइट और नॉन फाइनाइट का किया। एंड यहाँ देखिए आप एज ए आपके वर्ड मीनिंग है अच्छे से मैंने एज ए राइट करवा दिया है आपका। यस, ये आपकी जो होमोफोन्स है, होमोफोन्स के बारे में बताया, जिनकी जो प्रोनाउंसिएशन क्या होती है सेम होती है, बट मीनिंग और जो स्पेलिंग है वो क्या होती है आपकी डिफरेंट होती हैं। नेक्स्ट देखते हैं हम आपका, यस ये मैचअप हैं and here are your MCQ. So guys in yes okay, हम we have done your exercise, so thanks everyone. Yes बेटा, you look your exercise is this. Here are only one exercise is left, so fill carefully. इसमें आपको क्या राइट करना है, जीरंड और इन्फिनेटिव। जीरंड में आपको क्या ऐड करना होता है, आपका I N G use करना होता है, और टू इन्फिनेटिव में टू आपको लगाना होता है। ओके, जैसे फर्स्ट है आपका पीपल एंजॉय, तो इसमें आपका आएगा वॉचिंग। एंड the next है आपका रीना एग्रीड, तो इसमें आएगा आपका टू इन्फिनेटिव। जैसे आपका एग्रीड हुआ, और आपका एज ए होप्स हुआ तो इसमें आपका टू इन्फिनेटिव लगता है। तो वॉचिंग फर्स्ट में क्या आएगा आपका, पीपल एंजॉय वॉचिंग, सेकंड में to meet and the third में टू फिनिश, फोर्थ में यस लिसनिंग एंड फिफ्थ में आएगा आपका प्लेइंग। अब look your exercise is listening. Listen to a poem carefully and mark the sentences as true और फॉल्स। सो बेटा you have to mention your false, true, false, true, false, true, true, false. कैसे? जैसे the table was feeling cold, the table was feeling cold, false. Second आपका the table wanted to go for a walk, false, sorry true. And the third is the chair told the table that they can run, false. Fourth का देखिए the table and the chair were happy to walk, true. Fifth, the table and the chair knew their way home, false. And the another is the duck, beetle and mouse take them to their house, true, true. And the last is false. Okay, thanks everyone.